मेरे परिवार जनो, 21 सदी का हमारा भारत आज हर सेक्टर में, हर छेत्र में प्रगती की नई गाथा लिख रहा है आज का भारत चंद्रयान पर, चंद्रयान को चंद्रमा पर उतार कर दुनिया में ये हिंदुस्तान छाया हुआ है आज का भारत G20 का इतना शामदार आयोजन करके दुनिया के लिए आकर्षन का, उत्सुकता का और दुनिया का भारत के साथ जुड़े का एक नया आउसर बन गया है आज का भारत एशियन गेम्स में सौ से जाना मेडल जीत कर दिखाता है और उसमें मेरा उत्तरफदेश भी होता है आज का भारत अपने दम पर फाइव जी लॉंच करता है और उसे देश के कौने कौने में ले जाता है आज का भारत दुनिया में सबसे जादा डिजीटल लेंदेन करता है जब कोरोना संकट आया तो भारत में बनी वैक्सिन ने दुनिया के करोड़ों लोगों की जान बचाई बड़ी बड़ी कंपनिया आज भारत में मोबाइल और टीवी लैप्टॉप कंप्यूटर ये बनाने के लिए हिंदुस्तान आ रही है आज भारत लड़ा को विमान बनाता है लड़ावू को विमान के साथ साथ समंदर में तिरंगा फैराने वाला विक्रान जहाज भी बनाता है और ये जो आज तेज रप्तार नमो भारत शुरू हुई है वो भी मेड इन इंडिया है भारत की अपनी ट्रेन है शाथ ये सुनकर कि आपको गर्व होता है या नहीं होता है आपका माथा उंचा होता है या नहीं होता है हर हिंदुस्तानी को उजवल भविश्य दिखता है कि नहीं दिखता है मेरे नव जवानों को उजवल भविश्य दिखता है कि नहीं दिखता है अभी जो प्लेटफॉर्म पर स्क्रीन डोर के सिस्टीम का लोकार पुरुआ है वो भी अधिन इंडिया है और मैं एक और बात बताता हूं हम हेलिकॉप्टर में ट्रावेल करते हैं यह प्रदान मंतरी का हेलिकॉप्टर है न उसके अंदर इतनी आवाज आती है कि जैसे वो हवाई ट्रेक्टर है हवाई ट्रेक्टर से भी ज्यादा आवाज आती है कान को बंदरकरा पड़ता है हवाई जहाज में जो आवाज आती है मैंने आज देखा कि नमो भारत ट्रेंड में हवाई जहाज से भी आवाज कम है याने कितली सुख़ दियात्रा रहती है